देखिए, <clears throat> जहां तक मेरा मानना है कि अगर पंजाब जैसे छोटे से राज्य में, छोटे प्रदेश में अगर भारतीय जनता पार्टी ये ख्याल में थी कि वो पांच लाख लोग ले आएगी, तो मुझे लगता है ये बहुत बड़ी गलतफहमी थी। जो एक अधिकृत तौर पर जो जानकारी आई है कि वहां करीब करीब एक लाख कुर्सियां लगाई गई थी या साढ़े अट्ठानवे हजार जो जो आंकड़ा आया है ऐसी, उसमें केवल बमुश्किल छह सात सौ लोग मौजूद थे, बाकी सब खाली पड़ी हुई थी। अधिकृत जो खबर आई है वो ये है। इसका अर्थ यह है कि भारतीय जनता पार्टी को अपने जनाधार को लेकर पंजाब के बारे में कुछ सही सूचनाएं नहीं थी। और दूसरी चीज ये है कि उन्हें सोचना चाहिए था कि पिछली बार अगर वो भीड़ जुटाते थे तो उस वक्त वर्षों पुराना, दशकों पुराना उनका सहयोगी अकाली दल उनके साथ था। इस बार अकाली दल उनके साथ नहीं है। तीसरी चीज क्यों नहीं था, इस बार क्यों भीड़ नहीं आई? पंजाब कृषि में अव्वल है, गेहूं उत्पादन में हरित क्रांति का वो की वो प्रयोगशाला रही है। नरीमन बोरलाग ने वहां पे बहुत बड़ा प्रयोग किया था इंदिरा गांधी के जमाने में। तो भारतीय किसान संघ, जो क्रांतिकारी भारतीय किसान संघ है, जिसके अध्यक्ष हैं सुरजीत कुमार फूल, उन्होंने ये कहा है कि हमें जानकारी नहीं थी आज जो, क्योंकि इस पक्ष पर शायद हम लोग एक घंटे में बात नहीं कर पाए, तो उन्होंने ये कहा है कि हमें ये कोई जानकारी नहीं थी कि प्रधानमंत्री वहां से गुजरने वाले हैं, हम अपने रास्ते वहां जा रहे थे, इसी बीच में अचानक खबर लगी कि प्रधानमंत्री जी आ रहे हैं। हम तो फिरोजपुर के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के दफ्तर में धरना देके और उनको ज्ञापन देने जा रहे थे। तो ये एक अधिकृत बयान आया है कि जो कहा गया कि उन्होंने गाड़ियां अड़ा दी थी या चक्का जाम कर दिया था या धरना दे रहे थे या गाड़ियां नहीं निकलने दे रहे थे, इस बात की भी एक जांच होनी चाहिए। तो जब किसान उद्वेलित हों, आंदोलित हों, तो ऐसी सूरत में अगर आप आप लाखों लोगों की कल्पना नहीं कर सकते। दूसरी बात, राकेश टिकैत ने भी आज एक महत्वपूर्ण बात कही। उन्होंने कहा है कि दोनों पार्टियां सियासत कर रही हैं जो किसानों के हित में नहीं है। अभी भी केंद्र सरकार को चाहिए कि वो अपनी जो बात हुई है, कानून जो वापस लिए हैं, वो समिति गठित करें और सारा सब कुछ करें। और राकेश टिकैत ने अंत में अपनी बात कही है कि प्रधानमंत्री को वहां नहीं जाना चाहिए था। तो राज्य सरकार ये कह रही है, जिला प्रशासन ये कह रहा है, किसान आंदोलन ये कह रहे हैं, सब सब किसान यूनियन ऐसा कह रही है, तो फिर क्यों गए? ये बात आ, मेरे लिए थोड़ा सा समझ से परे है। और एक मिनट में, चूंकि अब समय हम बस, अगर आप इजाजत दें तो एक संदर्भ दूसरा है, अगर मैं कहीं तो।
उन्नीस सौ सतासी अठासी के आसपास ही एसपीजी का गठन हुआ था, राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे, और जब उन्नीस सौ नवासी में वीपी सिंह सरकार ने उनसे एसपीजी सुरक्षा वापस ले ली थी, और जब पेरुम्बदूर में उनके साथ ये हादसा हुआ और राजीव जी नहीं रहे, तो उसके बाद बड़ी आलोचना हुई थी, और वीपी सिंह ने एक बहुत ही मासूम सा तर्क दिया था कि ये एसपीजी कानून में, एक्ट में ऐसा है कि तीन महीने तक पूर्व प्रधानमंत्रियों को सुरक्षा दी जानी चाहिए एसपीजी की, तीन महीने के बाद वो सुरक्षा विड्रॉ कर लेनी चाहिए। अब बहुमत उनका था, कानून सरकार उनकी थी। जब मिलापचंद जैन आयोग बना तो मिलापचंद जैन आयोग ने भी ये बात कही थी कि इसके लिए केंद्र सरकार दोषी है, यानी प्रधानमंत्री इसके स्तर के जो भी अधिकारी या पूर्व प्रधानमंत्री रहे हों, उनके सुरक्षा की ए टू जेड जिम्मेदारी, जैसा राकेश भाई अभी कह रहे थे और विजय शंकर जी ने भी उसको इशारा किया था कि एसपीजी या गृह मंत्रालय या गृह विभाग उसके लिए जिम्मेदार है, और गृह विभाग अगर नाकाम है तो उसकी भी पड़ताल होनी चाहिए। दो तीन उदाहरण आए थे, क्योंकि एक बार ऐसा नहीं हुआ है, मोदी जी पिछले सात वर्षों से आठ वर्षों से प्रधानमंत्री हैं। दो उदाहरण तो मैंने कलकत्ता का और विश्व भारती का आपको बताया, एक उदाहरण और है, सत्रह में मोदी जी नोएडा जा रहे थे और आपको याद होगा वो भी एक फ्लाईओवर पर रुक गए थे क्योंकि दो पुलिस वाले गलत रास्ता ले चुके थे, हैं, और बाद में उसके बाद भी अगर एसपीजी नहीं चेते, पुलिस वालों को तो सस्पेंड कर दिया आपने। अरे सस्पेंशन कोई आजकल इलाज होता है? कई तो पुलिस, हमने देखा है जिंदगी में कि कई पुलिस वाले अधिकारी जब एसपी से नहीं बनती या लूप लाइन में पहुंच जाते हैं तो जानबूझ के सस्पेंशन मांग लेते हैं कि जब बहाल होंगे तो पूरी सैलरी मिल जाएगी, तब तक घर पे आराम करो। तो सस्पेंशन कोई दंड नहीं होता। लेकिन प्रधानमंत्री के मामले में इन्हीं के प्रधानमंत्री रहते हुए अगर नोएडा का हुआ, एक एक और घटना हुई थी, आपको याद होगा, देवेंद्र फडणवीस जब शपथ ले रहे थे, आ, नवंबर 2014 की बात है, सात नवंबर की बात है, और उनका शपथ समारोह था और एक व्यक्ति घुस आया, कोई पहचान नहीं, कोई आई कार्ड नहीं, कोई पास नहीं, और उसने न केवल घुस आया, देवेंद्र फडणवीस और प्रधानमंत्री जी के साथ सेल्फी ली, और सेल्फी लेने के बाद अनिल मिश्रा उसका नाम था, अनिल मिश्रा अगर मुझे ठीक याद है, उसको जेल भेज दिया था। लेकिन उसके बाद भी प्रधानमंत्री को या उनकी एसपीजी नहीं सुधरी, उनको कोई जान का खतरा नहीं हुआ। वाराणसी में विश्वनाथ कॉरिडोर में खुद पीएम ने कई बार प्रोटोकॉल तोड़ा, वहां एसपीजी ने कई बार उनको संकेत किया, इशारा किया, लेकिन उन्होंने नहीं माना। तो ऐसी चीजें होती हैं। नेहरू के जमाने में तो चलिए, नेहरू जी का तो मिजाज ही अलग था, नहीं मानते थे, लेकिन इंदिरा गांधी बेलछी हत्याकांड के बाद जब बिहार गई थी, बिहार सरकार ने मेरा ख्याल है कर्पूरी सर ठाकुर थे शायद मुख्यमंत्री, कौन था, तो बेलछी कांड में जब गए थे तो बिहार सरकार ने कोई सुरक्षा उनको नहीं दी थी, वो निजी स्तर पर गई थी, हाथी पहले जीप से गई, फिर हाथी बाढ़ के पानी में, और वो एक हाथी पर बैठ के गई, बरसात में गई। तो क्या वो सरकार की जिम्मेदारी नहीं बनती थी कि जो देश का पूर्व प्रधानमंत्री इस तरह से जा रहा है और तीन दिन वहां रुकी, कोई सुरक्षा नहीं की गई बिहार की जनता पार्टी की सरकार ने। इस साथ में ही अपनी बात समाप्त।
बहुत सारी बातें और एक आखिरी सवाल जरूर करना चाहूँगा।